नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। जब से कनाडा के प्रधानमंत्री ने खालिस्तानी आतंकवादी की हत्या का आरोप भारत पर मढ़ा है, भारत सरकार पूरी सख्ती के साथ कनाडा को एक्सपोज करने में लग गई है। देश के लोगों का यूं तो कहना यह है और दुनिया के लोग भी इस बात को मानते हैं कि हरदीप सिंह निज्जर जो मारा गया था वो कोई एक आम कनाडा का नागरिक नहीं, वो खालिस्तानी आतंकवादी था। और ये जो खालिस्तानी समर्थक लोग हैं, इन्हीं की वजह से कभी एक बार एयर इंडिया के विमान को उड़ा दिया गया था, जिसमें सैकड़ों कनाडा के नागरिक मारे गए थे। उस मुद्दे पर उस समय जब जो सरकार थी तब भी ये बात उठी थी कि इस तरह के लोगों का संरक्षण कनाडा क्यों कर रहा है। लेकिन उसके बाद से जो Congress की सरकारें रही वो इस मुद्दे पर मौन हो गई और इसीलिए कनाडा को एक सहारा मिल गया और उसका साहस बढ़ता चला गया। उसको लगता था कि भारत विरोधी अभियान में वो जो एक कनाडा की अंदर धरती पर बैठ करके और खालिस्तानी मांग कर रहे हैं, Khalistan के लिए जो भारत में अस्थिरता पैदा करना चाहते हैं, उसको चाइना की मदद से फंडिंग करके जब चाहे भारत को कमजोर कर सकता है। लेकिन अब उसके मंसूबों पर भारत की Modi सरकार ने पानी फेर दिया है। हमारे विदेश मंत्री s jaishankar उसको हर प्लेटफॉर्म पर घेर रहे हैं, जहां एक बार एक तरफ UN में s jaishankar ने उसको एक्सपोज करते हुए यह कह दिया कि बिना सबूत के आप इस तरह की बातें करके किसी को व्यक्तिगत रूप से या सार्वजनिक रूप से किसी देश पर आरोप नहीं लगा सकते। यदि कनाडा के पास कोई सबूत है तो वो हमें वो सबूत सौंपे, तब हम कार्रवाई करने का विचार करेंगे। दूसरी तरफ आपको याद होगा हमारे विदेश मंत्री s jaishankar ने UN प्लेटफॉर्म से यह बात बोली थी कि कुछ देश अगर आतंकवाद के मुद्दे पर सिलेक्टिव मोड में है, उनको लगता है कि वहां उन्हें सूट करेगा, वो तो जहां सूट करेगा वहां वो सपोर्ट करेंगे, नहीं तो विरोध करेंगे। ये सिलेक्टिव मोड जो है दुनिया के देशों का, ये दुनिया के लिए खतरनाक है और आतंकवाद के मुद्दे पर सबको एक दिशा में एक होकर सोचना होगा। और इस मुद्दे पर जब UN में मुद्दा उठा तो आपको बता दूं कि सारी दुनिया ने इस बात को सुना है। अब अमेरिका के विदेश मंत्री जो हैं एंटनी ब्लिंकन, उनसे अमेरिका में जाकर फिर से विदेश मंत्री s jaishankar जो दौरे पर हैं, पहले UN प्लेटफॉर्म पर बात हुई, अब विदेश मंत्री से बातचीत कर रहे हैं। और हालांकि उन्होंने मीडिया से बात करने को मना कर दिया, लेकिन जिस तरह की बातें हुई हैं, जो सूत्र हैं वो ये बता रहे हैं कि अब इस मुद्दे पर कनाडा को अलग थलग करने में भारत सरकार जुट गई है। जिस तरह से हमने देखा कि पाकिस्तान ने आतंकवादी एक्टिविटी को बढ़ावा किया, आतंकवादियों की वो घुसपैठ सेना के सहारे से कराता था, ISI ने फंडिंग की है, ये चीजें खुलकर आती थी। और जब भी कोई आतंकवादी भारत में पकड़ा गया और उससे जब सेना पूछताछ करती थी तो ये पता लगता था कि उस आतंकवादी के हथियार से लेके यहां भेजने तक की व्यवस्था ये पाकिस्तान की सेना या तो ISI ने की है। और वो सारे सबूत जुटाए गए और उस सबूत का एक डोजियर बना करके सौंपा गया। अब कभी पाकिस्तान पर जब भारत सरकार हमला करेगी, जैसे कि पहले भी सर्जिकल स्ट्राइक किया है, तो निश्चित रूप से वो UN में जाएगा, निश्चित रूप से वो दुनिया के सामने जाकर रोएगा, देखो भाई मेरे क्षेत्र में सेना घुस गई। तब ये सबूत उस समय दिखाए जाएंगे। ठीक इसी तरह कनाडा की धरती पर जो हो रहा है वो सब का सब भारत सरकार उस पर नजर बनाए हुए है। जिस तरह के वहां खालिस्तानी मूवमेंट को चलाने की बातें ये गुरुपतवंत सिंह पन्नू और बाकी लोग कर रहे थे, अब उस पर जैसे ही भारत ने कड़ा रुख अपनाया तो हम सब ने देखा कि 25 तारीख को, 25 सितंबर को वहां एक बड़ा प्रदर्शन कनाडा के अंदर खालिस्तानी लोग करने वाले थे। जगह जगह उन्होंने आतंकवादी का गुणगान करते हुए पोस्टर बैनर लगाए थे। खुद उन्होंने वो पोस्टर बैनर हटाए हैं क्योंकि अब कनाडा चारों तरफ से घिर गया है कि जो आतंकवादी भारत की भूमि पे या भारत के बाहर कोई भी इस तरह की गतिविधि करेंगे जो भारत के लिए नुकसानदेह होगा, भारत की अखंडता के लिए नुकसानदायक होगा, तो फिर भारत उसके लिए आजाद है। और यह भारत में करके दिखाया है। एक तरफ आपको बता दूं कि जो हमारी देश के विदेश मंत्री विदेशों के प्लेटफॉर्म पर कनाडा को अलग थलग कर रहे हैं, एक्सपोज कर रहे हैं, उसका असर भी आया है। अब कनाडा के प्रधानमंत्री जो Justin ट्रूडो है, उनका बयान आ गया, अब वो बदल रहे हैं। वो कह रहे हैं साहब भारत के साथ हम अच्छे रिश्ते चाहते हैं, भारत एक उभरती हुई अर्थव्यवस्था है और हम इससे बिगाड़ना, क्योंकि अब कनाडा के अंदर आपको बता दूं, मेरे एक दोस्त रहते हैं, उन्होंने मुझे बाकायदा वीडियो भेजी है कि सरेआम कनाडा के प्रधानमंत्री ट्रूडो को वहां की जनता जो है गालियां दे रही है। वो कह रही है कि साहब आप इस देश में आतंकवादी बढ़ा करके और उनको पड़ावा दे दे के क्या इस देश को पाकिस्तान बनाना चाहते हैं? तो भारत के दबाव के कारण, और भारतीय मूल के वहां काफी लोग रहते हैं, तो उसमें भी आपको बता दूं जो सिख कम्युनिटी है, जो वहां कनाडा में भारत मूल के लोग रहते हैं, जिसमें सिख कम्युनिटी के लोग भी हैं, उनमें भी मात्र एक परसेंट लोग ऐसे होंगे जो कहीं ना कहीं Khalistan की मांग कर रहे हैं, या उसको यह कह सकते हैं कि उन्हें पता है अच्छे से कि भारत में किसी हिस्से में Khalistan बनना नहीं है, ये उन्नीस सौ सैंतालीस का भारत नहीं है, लेकिन फिर भी चीन और पाकिस्तान तो ये हरकतें कराता है, उसकी ISI उसके पीछे है। निज्जर की हत्या के पीछे भी बताया जा रहा है कि ISI की ही चाल है कि उसने अपने गुर्गों से ये हत्या करवा दी। मामला नशे की खेप का है, कारोबार में गैंगस्टरों का आपस की लड़ाई है, और उसने सोचा कि प्रोपेगेंडा के तहत भारत को एक्सपोज करो, बदनाम करो, ताकि इस बेस पर भारत के अंदर सिख भड़कें और फिर हिंदू सिख के यहाँ दंगे करा दो। ये पहली बार नहीं है। चीन ने पाकिस्तान की सह पर, अपने पिट्ठुओं के सह पर भारत में कई बार ऐसे दंगे फसाद कराने का प्रयास किया है। नॉर्थ ईस्ट की अभी मणिपुर की हाल ही की हिंसा आप देखें, वो फिर से भड़की है। चाहे नागालैंड में हो, उसके पीछे कौन है? आप जाइए मणिपुर में, आप जाइए आप नागालैंड में और बात करो लोगों से, आम आदमी बताएगा कि इस हिंसा के पीछे चीन है। वहां से नशे की खेप आती है, हथियार भेजा जाता है, उसके पीछे म्यांमार से आता है और फिर वहां पूरा नॉर्थ ईस्ट को काटने का एक षड्यंत्र चल रहा है। तो सेना ने मोर्चा संभाला हुआ है और उस नॉर्थ ईस्ट को हम अपने तरीके से कंट्रोल करेंगे। लेकिन ये जो खालिस्तानी मूवमेंट चलाने वाला, ये जो आंदोलन करने वाले लोग थे, उस पर भी भारत सरकार ने कड़ा प्रहार किया है। एनआईए ने ताबड़तोड़ छापेमारी की है। और आपको बताऊं कि मैं जब तक आज तक की लाइफ में मैंने नहीं देखा, एक हजार स्थान पर पंजाब में एक साथ एनआईए ने रेड की और ये उन लोगों के ऊपर रेड हुई थी जो Khalistan समर्थक हैं, गैंग चलाते हैं, गैंगस्टर हैं, नशे का कारोबार करते हैं। उन सब नेक्सस को जब तोड़ा गया तो अभी दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के सूत्रों ने खुलासा किया है कि ये जो एनआईए की रेड हुई है, ये एक इनपुट के आधार पर हुई थी कि ये जो खालिस्तानी लोग हैं, ये गैंगस्टरों के जरिए भारत में जो गैंग चलाते हैं, बदमाश हैं, उनके जरिए अब पूरे देश में एक साथ दंगा फसाद और हत्याएं कराना चाहते थे। उसमें उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, महाराष्ट्र और राजस्थान, इस तरह के, पंजाब तो है ही है, लेकिन उत्तराखंड तक में भी इन लोगों ने कोशिश की है। और अब इस तरह से पूरे नेक्सस को तोड़ा गया। तो उन एक तरफ देश के अंदर एनआईए पूरी रूप से एक्टिव है। अभी तक आपको बता दूं, एक साथ हजार स्थान पर, फिर उसके बाद बाकी बाद में भारी मात्रा में गोला बारूद पकड़ा गया है, पिस्टल पकड़ी गई है, गोलियां पकड़ी गई हैं। और ये सूत्रों ने खुलासा किया है। और इनका तरीका है कि जिसे हरियाणा के नूह में आपने देखा कि जो नल्लड़ मंदिर के पर वहां शोभा यात्रा निकल रही थी, या अन्य जगह भी जो शोभा यात्रा निकलती है, आप देखें गणेश उत्सव चल रहा है, इनकी शोभा यात्राओं पर दंगा पथराव हुआ, ये वही लोग हैं पीछे। तो ये चाहते हैं कि दंगे हों, हिंदू प्रतिक्रिया करे, मुसलमान के ऊपर हमले हों, और फिर उसके बाद ये पूरा एक नैरेटिव सेट करें। तो अब दो तरफा हमले, बल्कि मैं कहूंगा चौतरफा हमले इस कनाडा पर हो रहे हैं। एक तरफ कनाडा में, कनाडा में भारत के मूल के जो लोग रहते हैं वो कनाडा के प्रधानमंत्री को घेर रहे हैं। दूसरा जो कनाडा के लोग ही हैं, कनाडा मूल के रहने वाले, वो भी अब अंग्रेज भी, वो भी प्रधानमंत्री ट्रूडो के विरोध में है।
और वो भी ये कह रहे हैं कि जिस तरह से आतंकवाद को बढ़ावा ये जस्टिन दे रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। और जिन्होंने हमारे नागरिकों की हत्या की, ऐसे खतरनाक लोग जो ए के सैंतालीस रखते हैं, उनकी फोटो आ रही है, ऐसे लोगों को हमारे देश का अगर प्रधानमंत्री ये कह रहा है कि हमारा नागरिक मारा गया इसलिए हम इसकी जांच करेंगे, तो जो रोज हत्याएं हो रही हैं पहले उस पर ध्यान देना चाहिए। और तीसरी तरफ जो है ये प्रहार हो रहा है विदेशों में, हमारे विदेश मंत्री हर देश से कांटेक्ट कर रहे हैं जो हमारे मित्र देश हैं, और उनके जरिए अभी पीछे श्रीलंका ने बोला, फिर अभी सऊदी ने बोला, और ऐसे कई देश के प्रधानमंत्री और राजनयिक अभी जो है कनाडा को घेर चुके हैं। और अब अमेरिका की धरती से हमारे विदेश मंत्री घेर रहे हैं, जिसका कोई जवाब कनाडा के प्रधानमंत्री पे नहीं है। और इसीलिए कनाडा के प्रधानमंत्री ने अब अपनी हार मान ली एक तरह से, और उसने जब ये स्वीकार कर लिया और बोल रहा है कि भारत से हम रिश्ते संबंध अच्छे चाहते हैं, इस पर हमारे विदेश मंत्री s jaishankar ने दो टूक कहा कि यदि आप रिश्ते अच्छे भारत से चाहते हो तो सीधी बात यह है कि ये जो खालिस्तानी समर्थक लोग हैं इनको आप कनाडा में सह नहीं देंगे, इनके खिलाफ कार्रवाई करें। और जो हमारे दोषी हैं, जिन्होंने यहां हत्याएं कर रखी हैं या कोई भारत विरोधी अभियान चलाते हैं और भाग जाते हैं कनाडा, उनकी लिस्ट एनआईए ने जारी की हुई है। और ऐसी लिस्ट में 40 से अधिक खूंखार गैंगस्टर हैं, खालिस्तानी समर्थक हैं, उनकी लिस्ट एनआईए ने कनाडा को भी सौंप दी है कि भैया ये हमारे जो दोषी हैं ये इन्हें हमें सौंप दो, भारत के कानून के हिसाब से हम इनको सजा देंगे और यहां इनसे पूछताछ करेंगे। देखना होगा अब कनाडा इस पर अगला कदम क्या करता है, लेकिन इतना तो तय है कि भारत सरकार ने पहली बार कनाडा जैसे देश की आंख में आंख डालकर बात की है और पूरी दुनिया में एक संदेश गया है कि भारत अब बदल गया है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।